दोस्तों, अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं, यदि आप कुंडली सीखना चाहते
यदि आप वास्तु सीखना चाहते हैं,
दोस्तों इसके हर एक सेक्शन में 60-60 वीडियो मिलेंगे। दोस्तों अगर आपका खराब वक्त चल रहा है तो आप अपने दुकान में या आप अपने घर में कुछ फोटो के बारे में हम आपको बता रहे हैं। सिर्फ पिक्चर लगाने से जो एक्सीडेंट होकर जो एक्सीडेंट होता है वो एक्सीडेंट की घटना तक को टाल सकता है सिर्फ ये फोटो लगाने से। तो ये वीडियो आप पूरा देखना और उस चीज़ को समझने का कोशिश करना। हाँ, दूसरा चीज़ है कि अगर आपके घर में धन आता है, धन रुकता नहीं है, इसमें भी मदद करेगा। तीसरा है कि अगर आपका दुकान है और दुकान अच्छे तरह से चलता नहीं है, मतलब कि दुकान पे कस्टमर आते नहीं हैं, तो ये भी पिक्चर आपको बहुत अच्छा काम करेगा आपकी ज़िंदगी में। तो इसके लिए आपको करना क्या है, तो सबसे पहले आप अपने घर में कुत्ते का फोटो लगाएं या आप अपने दुकान में कुत्ते का फोटो लगाएं। ये आपके लिए बहुत अच्छा होगा क्योंकि ये भैरव जी का सवारी है और ये आपको अच्छा मदद करेगा। ये यहाँ तक कि एक्सीडेंट से भी आपको बचा सकता है। दूसरा चीज़ है कि कभी भी आप अपने घर में या दुकान में हाथी का फोटो लगाएं, लेकिन ये सी ये सब फोटो जो हम फोटो बता रहे हैं जिसका ये लगाना तभी उचित होगा कि जब भी कोई आदमी आपके घर में आए तो वो चीज़ उसे दिखना चाहिए। या आप बेडरूम में नहीं लगा सकते हैं, आप अपने हॉल में लगा सकते हैं, जब भी कोई आदमी आए तो वो उसे दिखे। तीसरा है मोर। मोर का फोटो आप अपने दुकान या घर में लगा सकते हैं, इससे बहुत अच्छा फायदा मिलेगा। मछली, अगर जिंदा मछली अगर आप अपने घर में रखते हैं या मछली का फोटो भी लगाते हैं, जिंदा मछली वास्तु के लिए काम करता है। वास्तु में हम आपको बता चुका चुके हैं कि किस घर में मछली जिंदा रखने से और कौन से कोने में रखने पर आपको अच्छा फायदा मिलता है। तो मछली का फोटो भी अगर आप अपने घर में लगाते हैं तो और कार्मिक जो कार्य होता है जिसका जिससे आपकी ज़िंदगी में बहुत बुरा प्रभाव पड़ेगा, यहाँ तक कि यह अकाल मृत्यु को भी टाल सकता है। आगे बात करते हैं कछुआ। अगर आप अपने दुकान में जो जहाँ पे पैसा रखते हैं उसके बगल में कछुआ रखते हैं या आप अपने घर के कहीं भी कछुआ का फोटो लगाते हैं या चांदी का कछुआ या पीतल का कछुआ अगर रखते हैं, उसके आसपास दो तीन फूल रख के रखते हैं, तो भी ये बहुत अच्छा माना जाता है और ये आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है। आगे हम बात करते हैं मोर के पंख भी रख सकते हैं आप अपने घर में, ये भी बहुत अच्छा काम करता है। मोर का फोटो भी रख सकते हैं। ये चार पांच जानवर का अगर फोटो आप अपने घर में रखते हैं तो इससे बहुत अच्छा प्रॉफिट होगा। दोस्तों हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में एक नई चीज़ को लेकर। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को दबा लो। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।